जादा करोना बढ़ गया है और उसी के नमद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था ये एक तरह से आखरी हथियार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे ये आखरी हथियार इस्तेमाल करना जरूरी हो गया था लेकिन अभी भी कोरोना का कहर जारी है और कोरोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉकडाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉकडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉकडाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं यह लगबग 36-37 परसेंट तक पहुँच गई है आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37 परसेंट तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के न पर जाये हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्राथना करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने दिल् केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और एलोट किया केंद्र सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को एलोट हुई है लेकिन ये पूरी एलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुंची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महमारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुंच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुंच नहीं रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है ये एक बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे जगे अस्पतालों मे महसूस हो रही है लेकिन हमारे ओफिसर्स हमारे सभी मंत्री गन हमेरे सभी लोग रात-रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से ऑक्सिजन की कमी हुई है यह कि एक अस्पताल जहां-जहां कमी है वहां सप्लायर से मैनिफेक्चरर से ट्रक ड्राइवर से जो लेके आ रहा है उ देल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सिजन पहुचाने में हमारी टीम काम्याब भी हुई तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात-रात भर काम करके और अस्पतालों तक ऑक्सिजन पहुचाने की जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाता हूँ कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं। चूंकि ऑक्सिजन इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका मैंगेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है तो उसको मैंगेजमेंट करने के लिए भी अब कल से ठ्थोस कदम उठाना चालू किया एक हमने एक वो portal type बनाया है और order जारी कर दिये गए हैं जिसमें हर दो-दो घंटे में manufacturer से लेके और अस्पताल तक end user तक हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी oxygen के position बतानी पड़ेगी कि manufacturer को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने ट्रक उसके निकले सप्लायर को बताना पड़ेगा कि कितने ट्रक उसके दिल्ली के अंदर दिल्ली की तरफ जा रहे है अस्पतालों को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे में कितनी इस्तेमाल हो गई कितने घंटे की और बचे गई ये सारी चीज़ें ताकि दिली सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसेज की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही है और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जादा अफरा तफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रहे हैं और भी जहां से भी हम लोगों को ऑक्सिजन मिल सके कि पूरी देश से दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को मैंने चिठी लिखी है कि अगर आपके यहां आपके राज्य में गौर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई ऑक्सिजन की पॉसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सिजन मोहिया कॉंक्रीट नतीजे आएंगे मैं आपको जरूर बताऊंगा लेकिन बहुत जादा कठेन परिस्थिती है इन कठेन परिस्थितियों के अंदर सब मिलके काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूं कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जंसी क्रियेट हो गई है इससे हम लोगों को जल्द चुटकारा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया